अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, I am Sidra Atif and you are watching my channel Sidra pet guideline. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि किटन को बाथ कैसे देना है और हम अपने किटन को फर्स्ट बाथ जो है आज देने वाले हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने अपने किटन को ये फर्स्ट बाथ कैसे केयरफुली दिया है और किन चीज़ों का आपने भी ख्याल रखना है। सबसे ज़्यादा अहम बात जो आपने ख्याल रखना है, आपने उसके फेस पे पानी बिल्कुल भी नहीं डालना और किस तरह से बिना पानी डाले आप अपने उसके फेस को क्लीन भी कर सकते हैं और किटन को पूरा फुल बाथ आपने कैसे देना है। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको गाइडलाइन मिल सके। आपको कोई भी पेट है और उसका जो है फर्स्ट बाथ है या उसकी एज भी छोटी है तो आपको चाहिए कि आप उसकी ईयर्स में भी थोड़ा कॉटन डाल लिया करें ताकि ईयर्स में पानी ना जाए। कुछ पेट होते हैं उन्हें बहुत इरिटेशन होती है वाटर से और जब वो पानी उनकी ईयर्स में चला जाए तो उन्हें ईचिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आप थोड़ी सी ये केयर कीजिए कि आप उनको जब बाथ देने लगे तो उनकी ईयर्स में कॉटन भी डाल सकते हैं आप। और फेस पे जो है कम से कम शैम्पू अप्लाई किया करें, जितना फोम बनेगा आपको उतना ही पानी डालना पड़ेगा और फेस पे पानी डालना बहुत रिस्की होता है। आप बहुत ही कम शैम्पू, बहुत ही लाइट सा अपने हैंड्स में लगा के उनके फेस को वॉश कर लें और अपने हैंड से ही पानी डालिए। फेस की बहुत एहतियात कीजिए। मैं इस वीडियो में आपको यही करके बताने वाली हूँ कि फ़ेस को आपने कैसे बचाना है ज़्यादा पानी से, क्योंकि अगर सांस में गया या कान में गया तो आपके पेट की डेथ भी हो सकती है। इस तरह के बहुत से केसेस मैंने सुने हैं कि उन्होंने फ़र्स्ट टाइम बाथ दिया और उन्होंने ठीक तरीके से बाथ नहीं देना आता था तो उनका पेट जो है एक्सपायर हो गया। तो आपने इन चीज़ों का ख्याल बहुत ज़्यादा रखना है। तो चलिए फिर वीडियो की तरफ चलते हैं। काफ़ी लोग ये सवाल करते हैं कि आप कैट को और किटन्स को कितने दिन के बाद जो है बाथ देती हैं। किटन्स जो हैं वो 15 डेज़ के बाद काफ़ी गंदे हो जाते हैं और ड्राई बाथ भी उनके ऊपर काम नहीं करता तो फिर बाथ देना पड़ता है। और जो एडल्ट हैं वो मैं वंस अ मंथ उनको बाथ देती हूँ। जो मेल कैट है वो जल्दी डर्टी होता है, वो अपने आप को वो सेल्फ ग्रूमर इतना अच्छा नहीं है तो उसको मैं ट्वेंटी डेज़ के बाद बाथ देती हूँ। कोई इस तरह का पेट जो जल्दी गंदा हो जाता है तो आपको जल्दी बाथ देना पड़ेगा। अगर आपकी कैट कुछ सेल्फ ग्रूमर बहुत अच्छी है तो आप वंस अ मंथ उसको बाथ दें, इससे ज़्यादा भी लेट मत कीजिए क्योंकि फिर फंगल एलर्जी बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपने अगर आपकी कैट नीट भी आपको दिखती है तो वंस अ मंथ आपने उसको बाथ ज़रूर देना है। और आपको अगर लगता है आपकी कैट जल्दी गंदी होती है तो आप जल्दी बाथ भी दे सकते हैं, लेकिन 10 से 15 दिन से पहले बाथ देने से आप परहेज़ करें क्योंकि कैट थोड़ा सा पानी से स्ट्रेस लेती हैं। ये नहीं कि अब वो थोड़ा स्ट्रेस लेती हैं तो आप उसको बाथ ही ना दें, आप बाथ दें, वो यूज़ टू हो जाती हैं। लेकिन बाथ के बाद थोड़ी बहुत केयर आपने करनी है कि उनको अगर जैसे मौसम चेंज हो रहा है, जैसे कि विंटर में आपने ख़ास ही ख्याल रखना है कि उसको सर्दी बिल्कुल ना लगे, तो इन बातों की केयर आपने ख़ुद करनी है। वैसे आपका किटन जब भी जो है आपको लगे डर्टी हो रहा है तो आपने उसको बाथ देना है।
डेली आपने फेस को क्लीन ज़रूर रखना है, ब्रश डेली करना है, तो आपका किटन कम अज़ कम पंद्रह दिन तक बहुत साफ़ सुथरा रह सकता है। उसके बाद आप उसको बाथ दे दीजिए। सेम इसी तरह अगर आप अपनी एडल्ट कैट की आइज़ को डेली क्लीन करते हैं और उसके फेस को वेट टॉवल से नीट कर लेते हैं तो आपकी जो ये कैट है वो वन मंथ तक आपको नहलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वन मंथ के बाद आप उसको बाथ दे सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपका जो पेट है वो कितनी जल्दी डर्टी हो रहा है और कितनी देर तक वो नीट रहता है। तो ये फ़िक्स नहीं है कि इतने ही दिन के बाद बाथ देना है, आपने ख़ुद देखना है कि आपको कैसा फ़ील हो रहा है, उससे स्मेल आ रही है, वो डर्टी ज़्यादा फ़ील हो रहा है, तो आपने उसको बाथ ज़रूर देना है। अगर वो खाली वेट टॉवल से साफ़ हो सकता है और आपको लग रहा है कि टॉवल से ही नीट करने के बाद वो क्लीन है और उसे बाथ की भी ज़रूरत नहीं है, तो आप काफ़ी दिन का गैप भी दे सकते हैं। किटन को बाथ देने के लिए मैंने सारा कुछ रेडी करके रखा है, जिसमें है इलेक्ट्रिक हीटर और वेटनरी फार्मूला का शैम्पू और कंडीशनर, टूथब्रश और मैंने कुछ वाटर बॉटल्स रखी हैं जिसमें मैं पानी और शैम्पू को मिक्स करके इसके बॉडी पे अप्लाई करूँगी। आपने हमेशा शैम्पू और कंडीशनर को डायरेक्ट बॉडी पे अप्लाई नहीं करना, पानी में डाइल्यूट करके आपने यूज़ करना है। वेटनरी फार्मूला का शैम्पू अब मैं इसमें मिक्स करूँगी। अगर मैं एक हिस्सा शैम्पू का लूँगी तो मैं चार गुना ज़्यादा उसमें पानी ऐड करूँगी। एक पार्ट शैम्पू का और फोर पार्ट आपने वाटर लेना है। कंडीशनर के लिए भी मैं पानी लूँगी। अगर मैं एक हिस्सा कंडीशनर का लूँगी तो मैं चार गुना ज़्यादा इसमें पानी डालूँगी और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब मैं किटन को बाथ देना स्टार्ट करूँगी। किटन बहुत डर्टी हो रहा है, हेयर इसके फ्रीजी हो रहे हैं। सबसे पहले जो है मैं नीम गर्म पानी से इसे अच्छे से वेट कर लूँगी क्योंकि मौसम थोड़ा चेंज हो रहा है, पानी ज़रूर नीम गर्म होना चाहिए। अब मैंने जो शैम्पू तैयार करके रखा था पानी में डाइल्यूट करके मैं वो अप्लाई करूँगी। आप स्किन पे हमेशा डायरेक्ट शैम्पू मत अप्लाई कीजिए, उससे पहले पानी में डाइल्यूट कर लीजिए। फिर जिस तरह से हेयर्स होंगे उसी डायरेक्शन में आपने अच्छे से मसाज करना है किटन को, और आप इस तरह इसके बॉडी में टेंगल्स भी नहीं बनेंगे। मैं कुछ एरियाज़ को ब्रश से क्लीन करूँगी ताकि वो और अच्छे से क्लीन हो जाएं, जैसे कि पॉज हैं और इसमें लीटर में जब ये जाते हैं तो अक्सर यहाँ से पाँव ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, तो आपने यहाँ से जो है अच्छे से सफाई करने के लिए पॉज को ब्रश से साफ़ करना है ताकि वो और अच्छे से नीट हो जाएं। आपने हमेशा सॉफ्ट ब्रश यूज़ करना है और ताकि इनकी स्किन भी किसी किस्म के रैश ना हो। अब मैं शैम्पू को पानी से अच्छी तरह से निकाल लूँगी और मैंने नीम गर्म पानी लिया है क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है। आप भी इस वेदर में बच्चे को नीम गर्म पानी से बाथ दें। अब मैंने जो डाइल्यूट किया था शैम्पू वो मैं ब्रश पे लगाऊंगी फेस क्लीन करने के लिए। आप भी इस तरह से कीजिए ताकि आपको पानी फेस पे कम से कम इस्तेमाल करना पड़े और आपका किटन का फेस भी बहुत ही अच्छे से नीट हो जाए, क्योंकि फेस के एरिया में ब्लैक कलर के जो है निशान काफ़ी पड़ जाते हैं, तो उसको साफ़ करने के लिए इस तरह के आप ब्रश यूज़ कीजिए। ये किटन के टूथपेस्ट के साथ मुझे मिला था और ये ब्रश फिर मैंने रख लिया इनकी क्लीनिंग के लिए। आपने इस तरह से फेस साफ़ करना है, हल्का सा हाथ में थोड़ा सा पानी लेना है और राइट की तरफ फिर लेफ़्ट की तरफ जो है पानी को डालकर इसके फेस को अच्छे से साफ़ कर लेना है। अब मैं कंडीशनर लगाऊंगी। कंडीशनर भी मैंने पानी में मिक्स कर लिया था और मैं डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर रही हूँ, ये मैंने पानी में डाइल्यूट किया हुआ है। अब जिस तरह से हेयर की डायरेक्शन है उस तरह से आपने जो है मसाज करना है ताकि टेंगल्स ना बने। और कोट को सिल्की और स्मूथ बनाने के लिए कंडीशनर का इस्तेमाल लाजमी किया करें। अक्सर लोग कंडीशनर नहीं करते, सिर्फ शैम्पू करके अपने पेट को छोड़ देते हैं। कंडीशनर ज़रूर यूज़ करें। अब मैंने जो है फेस पे डायरेक्ट पानी नहीं डाला, आप पूरी वीडियो में गौर कीजिए। मैंने जस्ट पा, पानी से बॉडी को धोया है और हाथ से जो है मैं इसका फेस साफ़ कर रही हूँ। मैंने फेस पे पानी बिल्कुल भी नहीं गिराया है। आपने भी इसी तरह इसकी बहुत ज़्यादा केयर करनी है। फेस पे डायरेक्ट पानी नहीं डालना, किसी मग से या टैप के नीचे डायरेक्ट फेस को नहीं लाना। अब मैं किटन को टॉवल में जो है रैप करके बहुत ही सॉफ्टली जो है टैप करूँगी। आपने रगड़ना नहीं है वरना उसके बालों में टेंगल्स भी बनेंगे और बाल टूटेंगे भी। बहुत ही स्मूथली आपने बस टैप करना है और इस तरह इसके जो है पानी निकल जाएगा। आपने ईयर्स जो हैं इसके क्लीन कर लेने हैं। बाथ देने के बाद जो है वैक्स काफ़ी नरम हो जाती है कान की और वो बाहर आ जाती है, तो आप इसे इस टाइम अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। मैं किटन को जो है हेयर ड्राई करूँगी और विदाउट ड्राई किए मैं इसे बाथरूम से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकालूंगी। जब भी आप किटन को बाथ दे लें तो अच्छे से इसको पहले ड्रायर कर लें, फिर आप उस जगह से इसको बाहर निकालें। अगर आप किटन को इसी तरह से बाहर ले आएंगे तो उसको सर्दी लग सकती है और वो बीमार हो सकता है। मैंने इलेक्ट्रिक हीटर बिल्कुल अभी तक बंद नहीं किया जब तक ये फुल ड्राई नहीं हो जाएगा। इसके बाद मैं इसको एक घंटे के लिए किसी वार्म ब्लैंकेट में सुला दूँगी। जब तक आपका किटन छोटी एज का है और आप उसको बाथ देते हैं तो आपने आफ्टर बाथ उसको किसी अच्छी सी जगह पे सोने देना है और कोई भी उसको डिस्टर्ब ना करे। जितनी वो अपनी नींद लेगा उतना उसके लिए अच्छा है और वो बिल्कुल जब उठेगा तो फ्रेश उठेगा और वो बीमार नहीं होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि आपका किटन जो है जब भी बाथ लेता है तो उसको फीवर हो जाता है या वो लेज़ी हो जाता है तो आप ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एल उसको ब्रूफिन दे सकते हैं। कैट सबकी डर्टी होती हैं, ऐसा नहीं है कि हर एक ही कैट नीट रहती हैं और जस्ट आप लोगों की ही कैट है जो हर वक्त डर्टी रहती है। सबकी कैट डर्टी होती हैं, उनको क्लीन करना पड़ता है। और आपने हेयर ड्रायर को जो है हमेशा थोड़ा सा फासले से रखकर हेयर ड्राई करना है। और मैंने इसमें हीट का जो है वो थोड़ा लो रखा है, बहुत ज़्यादा ये गर्म नहीं है। अब मैं किटन को जो है वार्म ब्लैंकेट में रैप करके अच्छे से एक घंटे के लिए इसको सोने दूंगी और कोई भी इसको डिस्टर्ब नहीं करेगा। और मैं एक जगह पे इसे बंद कर रही हूँ ताकि ये उठकर कहीं फ्लोर पे आके ना सो जाए और अपनी जगह को छोड़ के, इसलिए ये गर्म जगह पे सोता रहे तो ये इसके लिए बहुत अच्छा है। अब ये उठ गई है और ये मेरे साथ प्ले करना चाह रही है और चाह रही है कि ये बाहर आ जाए, तो हम इसको बाहर निकालते हैं ताकि ये और एक्टिव हो जाए। मैं इसको थोड़ा सा फूड देने के बाद प्ले करने के लिए छोड़ दिया है और ये माशाल्लाह से एक्टिव है और ये बिल्कुल भी लेज़ी नहीं हुई आफ्टर बाथ। बस इसने सोया है थोड़ा सा और उसके बाद ये बिल्कुल एक्टिव है, आप देख सकते हैं ये प्ले कर रही है। और आप भी इसी तरह अपने किटन को आफ्टर बाथ थोड़ा सा सोने दें, कोई इसको डिस्टर्ब ना करें। जब ये नींद अपनी पूरी कर लेंगे तो उठेंगे तो आप इसको फूड दें, उसके बाद आप इसको खेलने दें तो ये काफ़ी फ्रेश होंगे।
उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।